हरे कृष्णा। प्रश्न है, हमारे मन में कई प्रकार के विचार आते रहते हैं और अक्सर गलत विचार, तो उनको हम कैसे परिवर्तित कर सकते हैं? देखिए, शास्त्र बता रहे हैं, योग सूत्र बता रहे हैं कि मन के तीन फंक्शंस होते हैं, तीन कार्य होते हैं, थिंकिंग, फीलिंग और विलिंग। थिंकिंग मतलब जो स्वतः ही जो विचार हमारे मन में आते हैं। मैंने इसको देखा, मैंने एक कुर्सी को देखा, तो इस कुर्सी को देखकर मेरे मन में कुछ और विचार आ सकते हैं, है ना। इसी कुर्सी पे मैं पहले इस प्रकार की कुर्सी में बैठा था, वहां पर ऐसी घटना हुई थी। हो सकता है किसी और व्यक्ति के मन में इसको ही देखकर, इसी व्यक्ति को देखकर कुछ और विचार आ जाए, क्योंकि पुराने विचार हमारे मन में अलग-अलग रखे हुए हैं, हमारी मेमोरी में कुछ और चीजें फिट हैं। तो थिंकिंग के ऊपर हम लोग का हमारा कंट्रोल नहीं है। हम लोग जो है डिसाइड नहीं कर सकते कि मन ऐसा ही सोचेगा शुरुआती स्तर पे, वो हम लोग नहीं कर सकते, है ना। जिस प्रकार से जब आप कोई यूट्यूब चलाते हैं, कोई भी चीज, कोई वेब ब्राउजिंग करते हैं, तो बाय डिफॉल्ट कौन से वीडियो आएंगे, क्या वो आप डिसाइड कर सकते हैं क्या? नहीं। जब आप यूट्यूब का होम पेज खोलते हैं तो आपने जिस प्रकार के वीडियो चला रखे हैं या जिस प्रकार के चैनल सब्सक्राइब कर रखे हैं, उनसे ही कोई वीडियो आ जाएंगे, लेकिन वो आप खुद एक एक करके डिसाइड नहीं करते, है ना। तो वो आपके हाथ में नहीं है। लेकिन दूसरा होता है फीलिंग। आपके मन में कोई विचार आया, हम्म, आप रास्ते से जा रहे हैं, देखा गुलाब जामुन है, दस रुपए की गुलाब जामुन मिल रही है, मन हुआ खा लेते हैं, लेकिन जेब में देखा कि केवल पांच रुपए ही है, तो मन में विचार आया कोई देख भी तो नहीं रहा है, पांच रुपए रख के उठा के ले जाता हूं, कौन देख रहा है, क्या फर्क पड़ता है। तो ये विचार आपके मन में आया, ये हमारे पुराने जो प्रवृत्तियां हैं उसके कारण है। इसको फिलहाल कैसे चेंज करेंगे वो एक अलग बात है, लेकिन अभी हम नहीं कर सकते। लेकिन फीलिंग के ऊपर हम कंट्रोल कर सकते हैं। फीलिंग मतलब उस विचार को हम महसूस करते हैं, अगर मैंने इसको चोरी कर लिया तो क्या होगा। अब हम दो बार, तीन बार, दस बार उसके बारे में विचार कर रहे हैं, उसको अपनी भावना में जोड़ रहे हैं, ऐसे गुलाब जामुन खाऊंगा, उसको दूंगा, इस प्रकार से। और फिर विलिंग, विलिंग मतलब हमने संकल्प ले लिया, हाँ चुरा लेता हूं यार, क्या फर्क पड़ता है, दुकानदार थोड़ी ना पूरा उसका बिजनेस खत्म हो जाएगा, एक गुलाब जामुन ही तो है, छोटी सी चीज है, चोरी कर लेता हूं, क्या फर्क पड़ता है। तो ये आपने संकल्प बना लिया कि मैं कहां से चोरी करूंगा, यहां से जाऊंगा, यहां से उठाऊंगा और भाग जाऊंगा, तो आपने प्लान बना लिया, तो इसको बोलते हैं विलिंग। तो भक्तों, अगर हम थोड़ा, अगर हमारी will power मजबूत हो जाए, थोड़ा सा अगर हम भक्ति में आगे बढ़ जाएं, तो फीलिंग और विलिंग को आसानी से कंट्रोल कर पाएंगे। मन में गलत बात आएगी लेकिन उस बात पे हम ध्यान नहीं देंगे। आप सब तिरुपति बालाजी जाते हैं, तिरुपति बालाजी या श्रीरंगम जाते हैं, वहां के जो आचार्य हैं श्री रामानुजाचार्य, जो एक हजार साल पहले जो आए थे, उनके जो गुरु थे उनका नाम था यमुनाचार्य।
तो जब यमुनाचार्य जी पहले राजा थे, बाद में वो संन्यासी बन गए, तो उन्होंने कहा कि कभी-कभी मैं कोई सुंदर स्त्री को देखता हूं तो मन में कुछ विचार आते हैं, तो मैं उस विचार के ऊपर थूक देता हूं। स्त्री के ऊपर नहीं, उसकी कोई गलती नहीं, उसको तो मैं प्रणाम करता हूं, लेकिन उस विचार पे जो मेरा गंदा विचार है कि मैं उसको भोगना चाहता हूं, उस विचार को मैं थूक देता हूं। तो देखिए, जब इतने बड़े व्यक्ति के मन में भी ऐसे विचार आ सकते हैं तो हम और आप क्या चीज हैं। इसलिए विचार कई प्रकार के आ सकते हैं। इससे बदला लेता हूं, इसको समय सिखाता हूं, ऐसा करता हूं, काम, क्रोध, लोभ, मोह, ये सब कुछ भरा हुआ है। लेकिन हमें उस विचार को सीरियसली नहीं लेना चाहिए। हमें अपनी बुद्धि का प्रयोग करना चाहिए, रैशनली सोचना चाहिए, तर्क के साथ कि ये जो मैं बात सोच रहा हूं, क्या ये मेरे हित के लिए है, सामने वाले के हित के लिए है, मेरे परिवार के लोग जानेंगे तो क्या सोचेंगे, ठाकुर जी देख रहे हैं वो क्या सोचेंगे। ये हमें विचार करना चाहिए। तो अच्छी बात यह है भक्तों कि कलयुग में थिंकिंग का या विचार का कुफल नहीं लगता। मतलब अगर आपके मन में कोई गंदा विचार आ गया, उसके कारण आपको पाप का दोष नहीं लगेगा। लेकिन अगर आपने उस विचार को कंट्रोल नहीं किया, बल्कि उसको और हवा दी, आप जानबूझ के उसकी ओर देख रहे हैं, आप जानते हैं कि वो आपकी पत्नी नहीं है, आपकी गर्लफ्रेंड नहीं है, फिर भी आप उस फलाना व्यक्ति, लड़की या लड़के को देख रहे हैं, तो आपकी मन में उसके प्रति आसक्ति बढ़ती चली जाएगी। और फिर जब हम मन को किसी वस्तु में लगाते जाते हैं तो मन हेलीकॉप्टर की तरह हवर करने लगता है, जैसे एक हेलीकॉप्टर। अब हेलीकॉप्टर को आप एक ही जगह पे रखोगे तो कभी ना कभी तो वो नीचे आ ही जाएगा। उसको आगे बढ़ा देना चाहिए था, लेकिन उसको आपने एक ही जगह पे स्थिर कर दिया। तो इसलिए फीलिंग और विलिंग के ऊपर हमारा कंट्रोल है, उस कंट्रोल को हमें डेवलप करना चाहिए साधना कर कर, सतोगुण में रहकर, उचित आहार, उचित साधना करने से वो कंट्रोल में आ सकता है। और थिंकिंग भक्तों, थिंकिंग तो केवल भगवान की कृपा से ही ठीक हो सकती है। जितना हम शुद्ध नाम करेंगे, हरे कृष्ण हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे, जितना मन स्पॉन्टेनियसली भगवान में लगेगा उतना ही हमारे विचार शुद्ध होते चले जाएंगे। और बाय डिफॉल्ट भी हमारे जो यूट्यूब के जो वीडियो हैं भक्ति वाले खुलते चले जाएंगे। जब आप भक्ति वाले वीडियो ही देखोगे तो यूट्यूब वाला भी केवल भक्ति वाले वीडियो ही रिकमेंड करेगा। हरे कृष्ण।
ऐसे ही और भक्तिमय कार्यक्रमों के लिए देखिए Hare Krishna Television और इसे प्राप्त करने के लिए आप अपने केबल अथवा डीटीएच ऑपरेटर से संपर्क करें तथा और अधिक जानकारी के लिए आज ही डायल करें seven triple six eight three nine eight three nine.